इस टूटोरियल में आज हम देखेंगे आप एक कम्प्यूटर द्वारा अपनी स्टूडेंट आइडी से गूगल मीट पर ऑननाइन लेक्चर कैसे आटेंड कर सकते हैं पहले अपने ब्राउजर के यूरल बार में टाइप कीजिए meet.google.com यहां sign in पर क्लिक कीजे अपनी स्टूडेंट आइडी से लॉग इन कीजिए लॉग इन करने के बाद आपकी स्क्रीन कुछ इस तरह दिखेगी अब यूजर मीटिंग कोड पर क्लिक कीजिए यहां पर आपको मीटिंग कोड टाइप करना है जो आपका क्लास का नंबर होगा अगर आप 1st standard में है तो आपका मीटिंग कोड है 1 अगर आप 2nd में है तो आपका मीटिंग कोड है 2 अगर आप 3rd में है तो आपका मीटिंग कोड है 3 अगर आप 4 में है तो आपका मीटिंग कोड है 4 अगर आप 10th में है तो आपका मीटिंग कोड होगा 10 यह जो भी हम में होगा हमेशे प्लीज रमेंबर अब इस ट्यूटोरियल के लिए हम थर्ड सेंडर्ड की मीटिंग से करेंगे हम टाइप करेंगे यहां 3 एंड क्लिक करेंगे कंटीनियू अब आपको इस प्रकार से एक pop-up आ सकता है allow me to use your camera and microphone allow उपर क्लिक कीजिए अब आपका microphone और camera शुरू हो चुके हैं अगर आपका microphone बंद करना चाहते हैं जो मैं recommend करूंगा कि आप आपका microphone बंद ही रखें इस पर क्लिक कीजिए अगर आप camera बंद करना चाहते हैं तो camera बंद करतीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं test teacher is in this call जो भी आपके teacher होंगे for example प्रद्या माडण तो प्रद्या जोशी is in this call क्लिक join now और आप connect हो चुके हैं आप देख सकते हैं मैं एक दूसरे device से यहाँ पर लॉग देख सकते हैं अब यहाँ आपके दो options है जैसे मैंने बताया microphone और camera यह basic controls है यह बीच वाला जो option है leave call यह अगर आपका class खतम हो जाता है तो आप इसे click कर लेंगे और call end हो जाएगा यहाँ पर top right corner में second option जो है यह है chat box जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप एक public message भेज सकते हैं इस particular class के दौरान जैसे अगर आप teacher से कोई question करना चाहते हैं तो आप यहाँ टाइप कीजिए तो आप इस प्रकार से हैं question कर सकते हैं और teacher यहाँ से आपको reply कर सकती है आप यहाँ पर क्लिक करने से आप बहर आ जाएंगे दौरा आप यहाँ पर क्लिक करने से आप बहर आ जाएंगे दौरा जब आपका class खतम हो जाए आपकी leave call option पर क्लिक करके class से बहर आ सकते हैं always remember to sign out from your id when you are using a public computer if you have any questions regarding using google meet with your student id please write to us and we'll get back to you shortly thank you so much